हेलो एवरीबॉडी, एक इंपॉर्टेंट चीज़ काफ़ी डिस्कशन में आ रही है, वो है SBI PO प्रीलिम्स का जो पेपर। कई अलग अलग लोगों ने रिपोर्ट किया है कि मेरा जो एग्जामिनेशन था, जिस शिफ्ट में था, वहाँ पर हमें मॉडरेट देखने को मिला। अगर मैं आपको बताऊँ, अभी तक आठ शिफ्ट ओवर हो चुकी हैं, ट्वेंटी सेवेंथ को और भी चार शिफ्ट होंगी। आप ऐसा मोटा माटी आइडिया लगा सकते हैं कि अगर नौ लाख लोग अपियर करेंगे तो नियर अबाउट दोस्तों सत्तर से पचहत्तर हज़ार के आसपास जो लोग हैं वो एक एक शिफ्ट में एवरेज आएंगे। आपको यहाँ पर यही कहना चाहूँगा कि ऐसा नहीं है कि पचहत्तर हज़ार लोग अगर किसी एक ऐसे शिफ्ट में बैठ रहे हैं जहाँ पर पेपर 52, 54 के आसपास करने वाला आ रहा हो तो सारे लोग आउट हो जाएं उस गेम से। और अगर हम अदर शिफ्ट की कंपेरिजन करें तो कहीं पर कोई सेवेंटीज़ बनाकर आया है, कोई 68 बनाकर आया है, तो उस पूरी शिफ्ट से ही सबके सिलेक्शन हो जाएंगे। देखो ये तो श्योर है कि टेन टाइम सिलेक्शन होंगे एज पर द वैकेंसीज। अगर दो हज़ार के आसपास अगर हम वैकेंसी माने तो into ten times twenty thousand लोगों को मेंस के लिए बुलाया जाएगा। लेकिन दोस्तों यही होगा कि इजी शिफ्ट से सारे सिलेक्शंस नहीं होंगे। अगर मॉडरेट शिफ्ट आ रही है तो वहाँ पर भी नॉर्मलाइजेशन के बाद जो स्कोर है वो भी इंक्रीज़ होगा और जो मेजरमेंट है वो दोस्तों इसी व्यू के हिसाब से लिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको किसी तरीके से डाउट में नहीं रहना है, कोई Confusion नहीं होना चाहिए। क्लियर यही है कि हमें आगे मेंस की फर्दर प्रिपरेशन करनी है और जो शिफ्ट मॉडरेट आई थी वहाँ पर हंड्रेड परसेंट एडवांटेज मिलेगा। और ये कोई ऐसा एग्जामिनेशन नहीं है कि यहाँ पर आपके सेक्शनल आएंगे, ओवरऑल आपके मार्क्स आने चाहिए। तो कुछ लोगों ने जहाँ पर क्वांट में लगभग 14 टू 18 या 20 के आसपास किए थे, वहीं पर रीजनिंग में वही सारे लोग 26 करा कर आए हैं। मैंने पोल जो कंडक्ट कराया था चैनल पर, वहाँ पर काफ़ी लोगों ने यही कहा था कि सर 24, 26, 28 ऐसे हमने रीजनिंग में मार्क्स वहाँ पर बनाए थे। तो ये चीज़ें बहुत इम्पैक्ट डालेंगी। और कंसोलिडेटेड अगर हम बात करें तो पूरे पेपर का जो सीन था वो हमें एक एक्चुअल व्यू देगा। तो अभी नॉर्मलाइजेशन होगा, उसके बाद हमें एक्चुअल पता चल पाएगा कि क्या चल रहा है। बाकी आप लोग आगे फर्दर मेंस की तैयारी करते रहें। मेंस के लिए प्रैक्टिस मॉक के फ्री मॉक टेस्ट हैं, वो भी लाइव हैं, वहाँ से बनाएं और अपनी प्रिपरेशन को अगले लेवल पर लेकर जाएं। बाकी एक बार चीज़ें ट्वेंटी सेवन को क्लियर हो जाएंगी तो मैं जो पोल है उसका आपके साथ रिजल्ट भी शेयर करूँगा कि कितने लोगों ने क्या क्या परसेंटाइल के हिसाब से क्या अपना व्यू वहाँ पर रखा है। तो आगे हम लोग अगले सेशन में मिलेंगे। Thank you, have a good day all of you once again, we will meet in the next video.